प्रेरितो पहला अध्याए एक से चब्वीस तक हे थियू फिलुस मैंने पहली पुस्तिखा उन सब बातों के विशे में लिखी जो इश्यो आरंभ से करता और सिखाता रहा उस दिन तक जब तक वह उन प्रेरितों को जिने उसने चुना था पवित्र आत्मा के द्वारा आग्या दे कर उपर उठाया न गया उसने दुख उठाने के बाद बहुत से पक्के प्रमानों से अपने आपको उन्हें जीवित दिखाया और चालिस दिन तक वो उन्हें दिखाई देता रहा और परमेश्विर की राज्य की बाते करता रहा और उनसे मिलकर उन्हें आग्या दी यरुशलिन को न छोड़ो परंतु पिता के उस प्रतिया के पूरे होने की बात जो होते रहो जिसकी चर्चा तुम मुझसे सुन चुके हो क्योंकि युहन्ना ने तो पानी में बापतिस्मा दिया है परंतु थोड़े दुनों के बाद तुम पवित्रात्मा से बापतिस्मा पाओगे अतहर उन्होंने इकटे होकर उससे पूछा है प्रभू क्या तु इसी समय इसराइल को राज्य फेर देगा उसने उनसे कहा उन समयों या कालों को जानना जिनको पिता ने अपने ही अधिकार में रखा है तुम्हारा काम नहीं परंतु जब पवित्रात्मा तुम पर आएगा तब तुम सामर्थ पाओगे और यरुशलेम और सारे यहुदिया और सामरिया में और पृत्वे के चोड तक मेरे गवा होगे यह कहकर वह उनके देखते देखते ऊपर उठा लिया गया और बादल ने उसे उनकी आंखों से चिपा लिया उसके जाते समय जब वे आकाश के और ताक रहे थे तो देखो दो पृुष्वे तवस्तर पहिने हुए उनके पास आखड़े हुए और उनसे कह आहे गलीली पुरुष्व तुम क्यों खड़े आकाश के और देख रहे हो यही इश्यू जो तुमारे पास से स्वर्ग पर उठा लिया गया है जिस रिती से तुमने उसे स्वर्ग को जाते देखा उसी रिती से और फिर आएगा तब वे जैतुन नामक पहाड से जो यरुशलिंग के निकट एक सबत के दिन की दूरी पर है यरुशलिंग को लोटे जब वे वहां पहुंचे तो उस अटारी पर गए जहां पत्रस और यूहना और याकुब और अंद्रियास और फिलिपुस और तोमा और बर्तुलेमा और मत्य और हलफाई का पुत्र का पुत्र यहुदा रहते थे ये सब कई स्थ्रियों और इशु के माता मरियम और उसके भाईयों के साथ एक चित होकर प्रात्ना में लगे रहे उन्हें दिनों में पत्रस भाईयों के बीच में जो 120 व्यक्ति के लगबग थे खड़ा होकर कहने लगा है भाईयों अवश्य था कि पवित्र शास्तर का वलिक पूरा हो जो पवित्रात्मा ने दाउत के मुक्ष से यहुदा के विश्य में जो इशु के पकड़ने वालों का अगुवा था पहले से कहा था क्योंकि वह तो हम में गिना गया और इस सेवकाई में सह भागी हुआ उसने अधर्म की कमाई स एक खेत मोर लिया और सिर के बल गिरा और उसका पेट फट गया और उसकी सब अंतडिया निकल पड़ी इस बात को यरुशलेम के सब रहने वाले जान गए यहां तक कि उस खेत का नाम उनकी भाशा में हकल दमा अर्थात लहु का खेत पड़ गया भजन सहिदा में लिखा है उसका घर उजड जाए और उसमें कोई न बसे और उसका पद कोई दूसरा ले ले इसलिए जितने दिन तक प्रभू इश्यू हमारे साथ आता जाता रहा अर्था त्योना के बापतिस्मा से लेकर उसके हमारे पास से उठाये जाने तक जो लोग बराबर हमारे साथ रहे उन्में से एक व्यक्ति हमारे साथ उसके जी उठने का गवा हो जाए तब उन्होंने दो को खड़ा किया एक यूसुफ को जो बर्सबा कहलाता है जिसका उपनाम यूस्तूस है दूसरा मतित्या को और यह प्राथना की हे प्रभू तू जो सबका मन जानता है यह प्रगट क करके इन दोनों में से तूने किसको चुना है कि वह इस सेवकाय और प्रेडिताय का पदले जिससे यहुदा छोड़कर अपने स्थान को चला गया तब उन्होंने उनके बारे में चिट्टिया डाली और चिट्टि मतित्या के नाम पर निकली अतहव उन 11 प्रेडितों के अर्थात यहुदा गोत्र का आकान जो जेरवन्शी जब्दी का पोता और कर्मी का पुत्र था उसने अर्पन के वस्तूं में से कुछ ले लिया इस कारण यहुदा का कोप इसरालियों पर भड़क उठा यहुशू ने यरिहों से ए नामक नगर के पास जो बितावेन से लगा हुआ बेतेल के पूर्व की ओर है कुछ पुरुशों को यह कहकर भेजा जाकर देश का भेद ले आओ और उन पुरुशों ने जाकर एका भेद लिया और उन्होंने यहुशू के पास लोट कर कहा सब लोग वहां न जाए कोई दो तीन हजार पुरुश जाकर एको जीत सकते हैं सब लोगों को वहां जाने का कश्ट न दे क्योंकि वे लोग थोड़े ही हैं इसलिए कोई तीन हजार पुरुश वहां गए परंदु एके रहने वालों के सामने से भागाए तब एके रहने व पिखल कर जलसा बन गया तब यहोशु ने अपने वस्तर फाड़े और वह और इसराली वृद्ध लोग यहवा के संदू के सामने मूग के बल गिर कर पृत्वी पर सांज तक पड़े रहे और उन्होंने अपने अपने सिर पर दूल डाली और यहोशु ने कहा हाए प्रभु यहोवा तो अपनी इस प्रजा को यरदन पार क्यों ले आया क्या हमें इमोरियों के वर्ष में करके नश्ट करने के लिए ले आया है भला होता कि हम संतोश करके यरदन के उस पार रह जाते हाए प्रभु मैं क्या कहूं जब इसरालियों ने अपने शद्रूओ को पीट दि कहा उठ खड़ा हो जा तो क्यों इस भाती मुखे बल पृत्वी पर पड़ा है इसरालियों ने पाप किया है और जो वाचा मैंने उनसे अपने साथ बंधाई थी उसको उन्होंने तोड़ दिया है उन्होंने अर्पन की वस्तूओं में से ले लिया वरंद चोरी भी की और इसलिए कि वे आप अर्पन की वस्तूओं बन गए हैं और यदि तुम अपने मद्य में से अर्पन की वस्तूओं का सत्यनाश न कर डालोगे तो मैं आगे को तुम्हारे संग नहीं रहूंगा उठ प्रजा की लोगों को पवित्र कर उनसे कह सबेरे तक अपने अपने को गड़ा न रह सकेगा इसलिए सबेरे को तुम गोत्र गोत्र के अनुसार समिप खड़े किये जाओगे और जिस गोत्र को यहवा पकड़े वह एक एक कुल करके पास आए और जिस कुल को यहवा पकड़े वह घराना घराना करके पास आए फिर जिस घराने को यहवा पकड़ वह एक एक पुरुष करके पास आए तब जो पुरुष अर्पन के वस्तु रखे हुए पकड़ा जाएगा वह और जो कुछ उसका हो सब आग में डाल कर जला दिया जाएगा क्योंकि उसने यहवा की वाचा को तोड़ा है और इस्राइल में अनुचित कर्म किया है यहोशु स गराने के एक एक पुरुष को समी पलाया और जब्दी पकड़ा गया तब उसने उसके घराने के एक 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 पुरुष को समी पकड़ा किया और यहुदा गोतर का आकान जो जेरहवनशी जब्दी का पोता और कर्मी का पुत्र था पकड़ा गया तब यहोशु आकान से कहने लगा हे मेरे बेटे इस्राइल के परमेश रिहावा का आधर कर और उसके आगे अंगिकार कर और जो कुछ तुने किया है वो मुझे को बता दी और मुझे से कुछ मत छिपा आकान ने योश को उतर दिया सच मुझ मैंने इस्राइल के परमेश रिहावा के विरुद पाप किया और इस प्रकार मैंने किया है कि जब मुझे लूट में शिनार देश का एक सुंदर ओढ़ना और दो सो शिखेल चांदी और पचास शिखेल सोने की एक इंट देख पड़ी तब मैंने उनका लालच करके उन्हें रख लिया वे मेरे डेरे के बीतर भूमे पे गड़े हैं और अपके नीचे चांदी है उनको उन्होंने डेरे में से निकाल कर यहोशु और सब इस्राइलियों के पास लाकर यहवा के सामने रख दिया तब सब इस्राइलियों समेत यहोशु जेरेवनशी आकान को और उस चांदी और उढ़ने और सोने की इंट को और उसके बेटे तुने हमें क्यों कश्ट दिया है आज के दिन यहवा तुझी को कश्ट देगा तब सब इस्राइलियों ने उस पर पत्राव किया और उनको आग में डाल कर जलाया और उनके उपर पत्र डाल दिये और उन्होंने उसके उपर पत्रों का बड़ा धेर लगा दिया जो आज तक तब यहवा का भड़का हुआ कोप शांत हो गया इस कारण उस्तान का नाम आज तक आकोर तराई पड़ा है यहोशु आठ ध्या एक से पैंती इस तक तब यहवा ने यहोशु से कहा मत डर और तेरा मन कच्चा न हो कमर बांद कर सब योधाओ को साथ ले और ए पर चड़ाई कर सुन मैंने ए के राजा को उसकी प्रजा और उसके नगर और देश समय ते रिवश में किया है और जैसा तुने यरी हो और उसके राजा से किया वैसे ए और उसके राजा के साथ भी करना केवल तुम पशुओ समेत उसकी लूट तो अपने लिए ले सकोगे इसलिए उस नगर के पीछे के और अपने पुरुष घात में लगा दो अतह यहोशु ने सब योधाओ समेत ए पर चड़ाई करने के तयारे की और यहोशु ने तीस दूर न जाना और सब के सब तयार रहना और मैं अपने सब साथियों समेत उस नगर के निकट जाओंगा और जब वे पहले के समान हमारा सामना करने को निकले तब हम उनके आगे से भागेंगे तब वे यह सोच कर कि वे पहले की भांती हमारे सामने से भागे जाते हैं हमारा पीछा करेंगे इस प्रकार हम उनके सामने से भाग कर उन्हें नगर से दूर निकाल ले जाएंगे तब तुम घात में से उठकर नगर को अपना कर लेना क्योंकि तुम्हारा परमेश और यहवा उसको तुम्हारे हाथ में कर देगा और जब नगर को ले लो तब उसमें आग लगा कर फूंक देना यहवा की आग्या के अनुसार ही काम करना सुनो मैंने तुम्हें आग्या दी है तब यहोशु ने उनको भीज दिया और वे घात में बैठने को चले गए और बेतेल और एके मद्ये में और एकी पश्चिम के और बैठे रहे परन्तु यहोशु उस रा के निकट पहुंचर उसके सामने उत्तर की और डेरे डाल दिये और उनके और एके बीच एक तराई थी तब उसने कोई पांच हजार पुरुष चुनकर बेतेल और एके मद्ये नगर के पश्चिम की और उनको घात में बठा दिया और अब लोगोंने नगर के उत्तर और की स इसराई के बीच गया जब एक राजा ने यह देखा तब वे फूर्ती करके सबेरे उठे और राजा अपनी सारी प्रजा को लेकर इसराईलियों के सामने उनसे लड़ने को निकल कर टहराए हुए स्थान पर जो अराबा के सामने है पहुंचा और वह नहीं जानता था कि इसराईलियों का पीचा करने को पुकार पुकार के बुलाए गए और वे यहोशु का पीचा करते हुए नगर से दूर निकल गए और न ए में और न बेतेल में कोई पुरुश रह गया जो इसराईलियों का पीचा करने को न गया हो और उन्होंने नगर को खुला हुआ उसके हाथ बढ़ाते ही जो लोग घात में बैठे थे वे जटपट अपने स्थान से उठे और दोड़ कर नगर में प्रवेश किया और उसको ले लिया और जटपट उसमें आग लगा दी जब एक पुरुशों ने पीछे की और फिर कर दिश्टी की तो क्या देखा कि नगर का दुआ काश की और उठ रहा है और उन्हें न तो इधर भागने की शक्ति रही और न उधर और जो लोग जंगल की और भागे जाते थे वे फिर कर अपने खदेडने वालों पर तूट पड़े जब यहोशु और सब इसरालियों ने देखा कि घातियों ने नगर को ले लिया और उसका दुआ उठ रहा है तब घुम कर एके पुरुशों को मारने लगे और उनका सामना करने को दूसरे भी नगर से निकल आए इसलिए वे इसरालियों के बीच में पड़ गए कुछ इसराली तो उनके आगे और कुछ उनके पीछे थे अतहर उन्होंने उनको यहां तक मार डाला कि उनमें से न तो कोई बचने और न भागने पाया और एके राजा को वे जीवित पकड़ कर यहोशों के पास ले आए जब इसराली एक के सब निवासियों को मैदान में अर्था तो उस जंगल में जहां उन्होंने उनका पीछा किया था घात कर चुके और वे सब के सब तलवार से मारे गए यहां तक कि उनका अंत ही हो गया तब सब इसरालीयों ने एक को लौट कर उसे भी तलवार से मारा और स्थ्री पुरुष सब मिला कर जो उस दिन मारे गए वे 12,000 थे और एक ए सब पुरुष इतने ही थे क्योंकि जब तक यहोशों ने एक ए सब दिवासियों का सतनाशन कर डाला तब तक उसने अपना हाथ जिससे बर्चा बढ़ाया था फिर न घीचा यहवा की उसाग्या के अनुसार जो उसने यहोशों को दी थी इसराइलियों ने पशु आदिनगर की लूट अपनी कर ली तब यहोशों ने एक को फुकवा दिया औ आज तक उजाड पड़ा है और एक राजा को उसने सांज तक व्रक्ष पर लटका रखा और सुर्य डूबते डूबते यहोशों के आगया से उसका शव व्रक्ष पर से उतार कर नगर के फाटक के सामने डाल दिया गया और उस पर पत्थरों का बड़ा धिर लगा दिया जो आज तक बना है तब यहोशों ने इसराइल के परमेश और यहोवा के लिए एबाल परवत पर एक वेदी बनवाई जैसा यहोवा के डास मुसा ने इसराइलियों को आगया दी ती और जैसा मुसा की व्यवस्था की पुस्थक में लिखा है उसने समूचे पत्थरों की एक वेदी बनवाई जिस पर औजार नहीं चलाया गया था और उस पर उन्होंने यहोवा के लिए होम बली चड़ाए और मेल बली किये उसी स्थान पर यहोशों ने इसराइलियों के सामने उन पत्थरों के उपर मुसा की व्यवस्था जो उसने लिखी थी उसकी नकल कराई और वे क्या देशी क्या परदेशी सारे इसराइली अपने वृद लोगों सरदारों और नियाईयों समेट यहोवा की वाचा का संदुक उठाने वाले लेवी याजकों के सामने उस संदुक के इधर उधर खड़े हुए अर्थात आदे लोग तो गिरिजिम परवत के और आदे एबाल परवत के सामने खड़े हुए जैसा कि यहोवा के दास मुसा ने पहले से आग्या दी थी कि इसराइली प्रजा को आशरवा दिये जाए उसके बाद उसने आशिश और शाप की व्यवस्था के सारे वच्चन जैसे जैसे व्यवस्था के पुस्थक में लिखे हुए ह वैसे वैसे पढ़ पढ़ कर सुना दिये जितनी बातों की मुसा ने आग्या दी थी उनमें से कोई ऐसी बात नहीं रह गई जो यहोवशु ने इसराइल की सारी सभा और स्थ्रियों और बालबच्चों और उनके साथ रहने वाले परदेशी लोगों के सामने भी पढ़ कर न सुनाई यहोशु नौ अध्या एक से सताइस तक यह सुनकर हित्ती एमोरी कनानी परिजी हिब्वी और यबू सी जितने राजा यर्दन के इस पार पाड़ी देश में और नीचे के देश में और लबानों के सामने के महा सागर के तट पर रहते थे वे एकमन होकर क्या क्याह किया है तब उन्होंने छल किया और राज़्दूतों का भेश बना कर अपने गदों पर पुराने बोरे और पुराने फटे और जोड लगे हुए मदीरा के कुप्पे लाध कर अपने पाओं में पुरानी पैभंद लगी हुई जूतिया और तन पर पुराने वस्तर पहिने और अपने भोजन के लिए सूखी और फफूदी लगी हुई रोटी ले ली तब वे गीलगाल के चावने में यहोशु के पास जाकर उस से और इसराइली पुरुशों से कहने तुम से बाचा कैसे बांदे उन्होंने यहोशु से कहा हम तेरे दास है तब यहोशु ने उनसे कहा तुम कौन हो और कहां से आये हो उन्होंने उस से कहा तेरे दास बहुत दूर के देश से तेरे परमेश और यहवा का नाम सुनकर आये हैं क्योंकि हमने यह सब सुना है अर जाजा उसे किया, जो यरदन के उस पार रहते थे अरतात, हिशबोन के राजा सिहों से और भाषान के राजा ओग से जो अश्तारोत में था, इसलिए हमारे यहां के वृद्ध लोगों ने और हमारे देश की सब निवासियों ने हमसे कहा कि मार्ग के लिए अपना साथ भोजन वस्तू लेकर उनसे मिलने को जाओ और उनसे कहना कि हम तुम्हारे दास है इसलिए अब तुम हमसे वाचा बांदो तो जिस दिन हम तुम्हारे पास चलने को निकले उस दिन तो हम ने अपने अपने घर से ये रोटी गरम और ताजी ली थी परंतो अब देखो ये सूख गई है और इसमें फफंदी लग गई है फिर ये जो मदीरा की कुपे हमने भर लिये थे तब तो नए थे परंतो देखो अब ये फट गए हैं और हमारे ये वस्तर और जूतिया बड़ी लंबी यात्रा के कारण पुरानी हो गई है तब उन पुरुशों ने यहवा से बिना सला लिये उनके भोजन में से कुछ ग्रहन किया तब यहोशों ने उनसे मेल करके उनसे ये वाचा बांदी कि तुमको ज से हैं तब इस्राइली पुरुश कूच करके तीसरे दिन उनके नगरों को जिनके नाम गिबोन, कपीरा, बेरोत और किरिया तारिम है पहुंच गए और इस्राइलियों ने उनको नव मारा क्योंकि मंदली के प्रधानों ने उनके संग इस्राइल के परमेशर यौवा की शपत खाई है, इसलिए अब उनको छू नहीं सकते, हम उनसे यही करेंगे कि उस शपत के अनुसार हम उनको जीवित छोड़ देंगे, नहीं तो हमारी खाई हुई शपत के कारण हम पर क्रोध पड़ेगा, फिर प्रधानों ने उनसे कहा, वे जीवित छोड़े जाए, अतह प्रधानों के इस वचन के अनुसार वे सारी मंडली के लिए लकड़ारे और पानी भरने वाले बने, फिर यहोशू ने उनको बलवा कर कहा, तुम तो हमारे ही बीच में रहते हो, फिर तुमने हम से यह कह कर, क्यों चल किया है कि हम तुम से बहुत दूर रहते हैं, इसलिए अब तुम शापित हो, और तुम में से ऐसा कोई न रहेगा जो दास अर्थात मेरे परमिश्वर के भवन के लिए लकड़ारा और पानी भरने वाला न हो, उन्होंने यहोशू को उत्तर दिया, तेरे दासों को ये निश्चे बतलाया गया था, कि तेरे परमिश्वर यौव से अपने प्राणों के लाले पढ़ गए, इसलिए हमने ऐसा काम किया, और अब हम तेरे वश में है, जैसा बढ़ता तुझे भला लगे और ठीक जान पड़े, वैसा ही वैवार हमारे साथ कर, तब उसने उनसे वैसा ही किया, और उन्हें इसराइलियों के हाथ से ऐसा बचा जैसा आज तक है, भजन सहीदा, असी अध्याए, एक से उन्नीस तक, हे इसराइल के चरवाहे, तुझो यूसुफ की अगवाई भेडो की सी करता है, कान लगा, तुझो करूबों पर विराजमान है, अपना तेज दिखा, प्रेम बीनियामिन और मनश्य के सामने अपना पर उद्धार करने को आ, हे परमेश्वर हमको जियोंका त्यों कर दे, और अपने मुख का प्रकाश चमका, तब हमारा उद्धार हो जाएगा, हे सेनाओ के परमेश्वर यहवा, तुझो कब तक अपनी प्रजा की प्रातना पर क्रोधित रहेगा, तुने आस्वों को उनका आह कर दे, और अपने मुख का प्रकाश चमका, तब हमारा उद्धार हो जाएगा, तुमिसर से एक दाखलता ले आया, और अन्य जातियों को निकाल कर उसे लगा दिया, तुने उसके लिए स्थान तयार किया है, और उसने जड़ पकड़ी और फैल कर देश को भर दिया, उसकी चाया पहाड़ों पर फैल गई, और उसकी डालिया ईश्वर के देवदारों के समान हुई, उसकी शाकाय समुदर तक बढ़ गई, और उसके अंगूर महानत तक फैल गए, फिर तुने उसके बाढ़ों को क्यों गिरा दिया, कि सब बटो ही उसके फलों को तोड़ते हैं, ज पौजा तोने अपने दाइने हाथ से लगाया, और जो लता की शाका तोने अपने लिए द्रड की है, वह जल गई, वह कट गई है, तेरी खुडकी से वह नश्ट हो जाए, तेरे दाइने हाथ के संभाले हुए पुरुष पर तेरा हाथ रखा रहे, उस आदमी पर जिसे तो पर चबगा, तब हमारा उधार हो जाएगा,